नमस्कार छात्रों, मैं डॉक्टर हेमलता काटे, हिंदी विभाग, बाला साहेब देसाई कॉलेज, पाटन। हम देख रहे हैं भाषा विज्ञान का पेपर, जो शिवाजी विश्वविद्यालय के बी भाग तीन के हिंदी विषय के अंतर्गत अध्ययन के लिए रखा गया है। इसके अंतर्गत हम भाषा विज्ञान का अन्य ज्ञान विज्ञानों के साथ क्या संबंध है ये देख रहे हैं। आज हम देख लेंगे भाषा विज्ञान का मनोविज्ञान के साथ क्या संबंध है। भाषा विज्ञान क्या है, इसकी परिभाषा हमने आपको बताई है। भाषा विज्ञान किसे कहते हैं यह भी हमने बताया है। फिर भी पुनश्च भाषा विज्ञान किसे कहते हैं या भाषा विज्ञान और मनोविज्ञान किसे कहते हैं यह जान लेना आवश्यक है। दोनों की परिभाषा अगर आपको समझ में आती है तो आप आसानी से भाषा विज्ञान और मनोविज्ञान का क्या संबंध है यह स्पष्ट कर सकते हैं। भाषा विज्ञान की परिभाषा हमने दी है। भाषा का विशेष अर्थात विशिष्ट अध्ययन करने वाली शाखा भाषा विज्ञान कहलाती है। विज्ञान का अर्थ ही है विशिष्ट ज्ञान अर्थात विशेष ज्ञान। भाषा का पूरा अध्ययन करने वाली शाखा, जिस शाखा में भाषा का गहराई से अध्ययन किया जाता है उसे हम कहते हैं भाषा विज्ञान। अतः मनोविज्ञान किसे कहेंगे? इसमें दो शब्द है। मनोविज्ञान के लिए यूनानी भाषा में क्या कहा जाता है? साइकोलॉजी। साइकोलॉजी, इसमें दो शब्द है, एक साइकी और लोगस। साइकी और लोगस। साइकी का अर्थ है आत्मा और लोगस का अर्थ है अध्ययन। यानी मनोविज्ञान में दो शब्द हैं, मनो जिसे हम साइकी कहेंगे, मनो अर्थात आत्मा, और विज्ञान आत्मा का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान अर्थात जिस शाखा में आत्मा का विशेष अध्ययन किया जाता है उसे कहा जाता है मनोविज्ञान, या मन का विशेष अध्ययन किया जाता है उसे कहा जाता है मनोविज्ञान। मनोविज्ञान को कई नामों से जाना जाता है। आत्मा का विज्ञान, मस्तिष्क का विज्ञान, चेतना का विज्ञान, व्यवहार का विज्ञान। मन क्या है? आत्मा है। मन क्या है? मस्तिष्क है। मन क्या है? चेतना है। मन क्या है? मनुष्य का व्यवहार है। यानी मनुष्य व्यवहार में जो सब कुछ करता है वो मन के अनुसार ही करता है, इसलिए ये क्या है? सारी मन है। मन दिखाई नहीं देता, महसूस होता है, इसीलिए जो महसूस होने वाली बातें हैं, जो व्यवहार में दिखाई देती है, चेतना के रूप में दिखाई देती है, उसे हम मन कहेंगे। और ऐसे मन की सारी बातों का अध्ययन, विशेष अध्ययन जिसमें किया जाता है उसे कहा जाता है मनोविज्ञान। अतः मन व्यवहार के रूप में सामने आता है, वही भाषा के रूप में हमारे सामने आता है। इसलिए दोनों का घनिष्ठ संबंध है। वह किस प्रकार यह स्पष्ट करेंगे। भाषा विज्ञान और मनोविज्ञान का संबंध। भाषा विज्ञान क्या है? भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को व्यक्त करते हैं, इसीलिए हम वाचिक ध्वनियों का उपयोग करते हैं। भाषा मुख से उच्चारित होने वाले शब्दों और वाक्यों आदि का समूह है, इस जिसके द्वारा हम मन की ही बात बतलाते हैं। यानी भाषा क्या है? मन की ही बात बतलाने वाला साधन है। मनुष्य के मन में जो बातें होती है, जो चेतना, जो अचेतन रूप में जो बातें होती है, उसे बताने का काम कौन करती है? करती है भाषा करती है। इसीलिए मन का ही रूप क्या है? भाषा है। मन का ही रूप भाषा है, इसीलिए भाषा विज्ञान और मनोविज्ञान का गहरा संबंध है। क्योंकि मन का ही रूप भाषा है, इसलिए भाषा मन का ही अध्ययन करती है। इसी कारण भाषा विज्ञान मनोविज्ञान का गहरा संबंध है। एक महत्वपूर्ण बात होगी। और मनोविज्ञान का क्या करता है? भाषा किस प्रकार सीखते हैं, भाषा का प्रयोग हम किस प्रकार करते हैं, भाषा किस प्रकार हम समझते हैं, उसे अभिव्यक्त करते हैं, ये सारी बातों का अध्ययन कौन करता है? मन करता है। यानी भाषा और मन एक ही है, भाषा और मन है एक ही है। जैसे हमने प्लेटो की भाषा देखी थी, बहुत ही समर्पक प्लेटो की भाषा है। सोफिस्ट ग्रंथ में प्लेटो, प्लेटो ने भाषा विज्ञान की परिभाषा दी थी। उन्होंने क्या कहा था? आत्मा की मुख अभिव्यक्ति यानी विचार। विचार क्या होते हैं? आत्मा की मुख अभिव्यक्ति, यानी आपके मन में जो विचार होते हैं वह होते हैं आत्मा। आत्मा के रूप में आपके मन में होते हैं। मन यानी आत्मा, आत्मा यानी मन, यानी विचार यानी आत्मा। आपके मन में जो विचार है वह क्या है? मन है। जब वही विचार ध्वन्यात्मक रूप में होंठों पर आते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं। तो उसे हम भाषा कहते हैं। मन का प्रकट रूप क्या है? भाषा है। मन यानी भाषा, भाषा यानी मन। भाषा आ, मन किस प्रकार व्यवहार करता है आ, इसका अध्ययन करता है मन, और जो व्यवहार में आती है भाषा उसका अध्ययन करता है भाषा। इसीलिए भाषा विज्ञान का और मनोविज्ञान का घनिष्ठ संबंध है। अगला मुद्दा हम बता सकते हैं इस प्रकार कि भाषा के आंतरिक गुत्थियों को सुलझाने के लिए भाषा विज्ञान मनोविज्ञान की सहायता लेता है। भाषा की आंतरिक गुत्थियां यानी भाषा किस प्रकार उच्चारित होती है, भाषा किस प्रकार बनती है, भाषा के अर्थ किस प्रकार होते हैं, जो भाषा की जो आंतरिक गुत्थियां हैं उन गुत्थियों को सुलझाने के लिए भाषा विज्ञान को मनोविज्ञान की मदद लेनी ही पड़ती है। जैसे हमने यह उदाहरण दिया, भाषा की गुत्थियां क्या हैं, भाषा की ध्वनियां, भाषा परिवर्तन, वाक्य कैसे बनता है, वाक्य परिवर्तन के कारण वाक्य के अर्थ, ये भाषा की गुत्थियां हैं। इन गुत्थियों को सुलझाने के लिए भाषा विज्ञान को मनोविज्ञान की मदद लेनी पड़ती है। मनोविज्ञान किस प्रकार मदद करता है? जो भाषा की ध्वनियां बाहर आती है वो मन के आंतरिक गुत्थियों पर ही आधारित होती है, मन की आंतरिक गुत्थियों पर आधारित होती है। कारण मनुष्य जो मन में होता है उसका ही प्रकटीकरण करता है, अतः जो अंदर बातें होती है वही बाहर बातें आती है। इसीलिए जो मन की गुत्थियां हैं उन गुत्थियों का अध्ययन भाषा मनोविज्ञान करता है। किस प्रकार करता है? भाषा विज्ञान की मदद से। यानी मन की गुत्थियां, मन के अंदर के भाव भाषा के रूप में प्रकट होते हैं और मन की गुत्थियों का अध्ययन करता है मनोविज्ञान और भाषा की आंतरिक गुत्थियों का अध्ययन करता है भाषा विज्ञान। लेकिन दोनों को एक दूसरे की मदद लेनी ही पड़ती है, तभी जाकर भाषा विज्ञान और मनोविज्ञान का मन का और भाषा का सही मायने में अध्ययन हो सकता है। कारण मनुष्य के मन में जो होता है वही बातें बाहर आती है। दोनों का घनिष्ठ संबंध है, दोनों का घनिष्ठ संबंध है। दोनों का घनिष्ठ संबंध होने के कारण इन दोनों का अध्ययन जिन शाखाओं में किया जाता है उनका भी घनिष्ठ संबंध है। यह हमने उदाहरण दिया है पागलों की उल जलूल बातों का विश्लेषण। पागल जो बातें करता है, उटपटांग सी बातें करता है, उल जलूल बातें करता है, असंबंध बातें करता है, इसका अध्ययन करने के लिए मनोविज्ञान को भाषा विज्ञान की मदद लेनी पड़ती है, क्योंकि उन उन शब्दों का अर्थ समझने के लिए, उन शब्दों के तह तक जाने के लिए भाषा विज्ञान की मदद लेनी पड़ती है और पागलों के व्यवहार को, पागलों की भाषा को समझने के लिए मनोविज्ञान का सहारा लेना पड़ता है। नहीं मन यानी भाषा, भाषा यानी मन, इसलिए दोनों का घनिष्ठ संबंध है। अगला बात, अगली बात हम इस प्रकार बता सकते हैं कि संबंध के बारे में भाषा की उत्पत्ति किस प्रकार हुई, यानी भाषा का प्रारंभिक रूप कैसे है, यह अगर आपको जानना है तो भाषा विज्ञान को बाल मनोविज्ञान का सहारा लेना पड़ता है।
वैसे तो हमने आपको बताया है कि भाषा की उत्पत्ति के बारे में अनेक सिद्धांत आए हैं। भाषा किस प्रकार निर्माण हुई होगी, इसके बारे में अनेक सिद्धांत निर्माण हुए हैं, लेकिन वह सारे सिद्धांत क्या है, अध्ययन के बलबूते पर बनाए गए हैं। दैव उत्पत्ति सिद्धांत एक ईश्वरीय चमत्कार को मानने वाला सिद्धांत है, लेकिन उस सिद्धांत को भी कुछ मर्यादाएँ हैं। अतः भाषा की उत्पत्ति का प्रश्न आज भी अनुत्तरित है। मूलतः भाषा प्रारंभ में किस रूप में बाहर आई होगी या पहला इंसान कौन है जो बोल, जिसने बोलने का प्रयास किया होगा, पहला शब्द कौन सा है जो बोला गया है, इसके बारे में कहीं भी लिखित रूप में आपको जानकारी नहीं मिलती। अतः हम केवल हमारे सामने जो जानकारी आती है उसका अध्ययन कर हम अंदाज लगाते हैं कि भाषा की उत्पत्ति इस प्रकार हुई होगी। इसमें से एक प्रकार है बाल मनोविज्ञान, यानी प्रारंभ में भाषा का रूप कैसा रहा होगा, अनगढ़ का रूप, अनगढ़ सा रूप जो है वो बालकों के मन का अध्ययन करने के बाद पता चलता है कि भाषा इस प्रकार रही होगी। इस प्रकार यह भाषा विज्ञान का प्रारंभिक रूप, प्रारंभिक रूप जानने के लिए मनोविज्ञान मदद करता है। उसी प्रकार जो बालकों का मन है उसका अध्ययन करना है अगर मनोविज्ञान को, तो भाषा विज्ञान की सहायता लेनी ही पड़ती है। यानी बालक जो तुतलाते हुए बोलते हैं, बालकों की जो भाषा होती है, उन सारी भाषाओं का अध्ययन करने के लिए मनोविज्ञान को भाषा विज्ञान का सहारा लेना पड़ता है। कारण मन यानी भाषा, भाषा यानी मन, इस प्रकार दोनों का घनिष्ठ संबंध है। आगे हम इस प्रकार बता सकते हैं कि यानी मनुष्य के मन में जो बातें होती है उसे हम आत्मा कहें, विचार कहें या भाव कहें, कुछ भी कहें, वो सारे भाव, वो सारे विचार, वो सारे आत्मा के रूप में जो मनुष्य के मन में स्थित है, वह सारी बातें भाषा के माध्यम से व्यवहार में आती है। यानी एक प्रकार से मनुष्य के मन का ही प्रकटीकरण होता है, मन का ही प्रकटीकरण होता है। जो प्रकटीकरण होता है उसका अध्ययन भाषा कर, भाषा विज्ञान करता है, क्योंकि वो भाषा होती है। भाषा विज्ञान का अध्ययन का माध्यम क्या है? भाषा। भाषा का अध्ययन करता है, एक प्रकार से वह मन का ही अध्ययन करता है। इसीलिए भाषा विज्ञान की अनेक शाखाएँ निर्माण हो गई है। उसमें से एक शाखा है मनोभाषा विज्ञान, जहाँ मन और भाषा का अध्ययन किया जाता है।
मन की भाषा का अध्ययन किया जाता है। एक प्रकार से मन का ही अध्ययन किया जाता है, जो मनोविज्ञान में भी किया जाता है। इसीलिए मन यानी भाषा भाषा यानी मन, दोनों घनिष्ठ हैं। इसी कारण जहाँ उनका अध्ययन किया जाता है, उन दो शाखाओं का घनिष्ठ संबंध होना अपने आप बन जाता है या हो जाता है। कारण भाषा का अध्ययन भाषा विज्ञान करता है, मन का अध्ययन मनोविज्ञान करता है। मन भाषा के माध्यम से सामने आती है और भाषा मन में स्थित होती है, इसीलिए दोनों का जो अध्ययन शाखाएँ करती है उनका घनिष्ठ संबंध बनता है। इस प्रकार भाषा विज्ञान और मनोविज्ञान का घनिष्ठ संबंध है। आपने ध्यान से सुना, धन्यवाद।